जहें दोस्तों बंदे मातरम मैंने कभी नहीं सोचा था कि राम नवमी प्रमुक हिंदू त्योहार हैं ऐसे त्योहारों के उपर देश में कभी 1344 लगी लेकिन हाँ देश में 1344 ऐसे ही त्योहारों के उपर लग रही वाकई में ये चीज सोचना समझना मतलब विश्वास करने लायक नहीं है लेकिन वाकई में ऐसा हो रहा है राजस्तान के करॉली में जो घटना देखने को मिली है हिंदू नववर्श वाले दिन उस घटना से इतनी ज़्यादा गंबीर हो गई राजस्तान सरकार के उसने हिंदू त्योहारों के उपर ही दार 1144 लगा दी दार 1144 वो ह आप खुद समझ सकते हैं कि इस समय राजस्तान के गहलोद सरकार जो है वो किस मानसिक्ता से निकलने कोशिश कर रही है कुछ दिनों पहले करोली मोही घटना के उपर वहां के चीफ मिनिस्टर जो है गहलोद साहब उनका भी रियक्शन सामने आया ता जिसमें कि उन्हें जर समझते हैं कि अब राव नौमी और हनुमान जहनती के उपर क्या कुछ करने जा रही ही राजस्तान सरकार राजस्तान के मुख्यमंत्री अशो गहलोद के अगवाई वाली कौंगरिस सरकार में राज्य के अजमेर जिले में हिंदूत योहारों से पहले धार 144 लागू कर जरने का फर्मान जारी किया गया है फर्मान में आयोजनों के दोरान धारमिक चन्न वाले जंडों को नहीं लगाने की हिदायत दी गई है वजरा सोची इसी बात को आप भारती जंता युवा मोर्चा के पूर राश्ट्री उपादेश और अजमेर नगर निगम के डिप्ट दीजे बजाना अपराद है गौरत अलब है कि एक और महावीर जैनती दुर्गाश्टमी अंबेटकर जैनती राम नवमी और हनुमान जैनती के जलूस और शुभायातर पड़ी आदेश गहलोत राज मुगल राज इसके साथ ही उन्होंने जो सरकुलर था उसको टैच किया बताते हैं कि 10 अपरेल को राम नवमी, 14 अपरेल को महावीर जैनती, 16 अपरेल को हनुमान जैनती इन अफसरों पर हिंदू समुदाय धूमधाम से जहाकी एवं जलूस निकालते हैं और पर वको मनाते हैं सरकार के फर्मान के मयवजनों के दोरान धार्मिक जहंडोंपर रोक लगानी के निर्देश के बाद हर तरफ सरकार क्या लोचना हो रही है अजमेर प्रशासन दौरा जारी किया गए सर्कुलर में कहाा गया है कि अजमेर के पुलिस अधिक्षक द्वारा ये अवगत कराया गया है कि अजमेर जिले में आयोजित होने वाले धार्मिक प्रायोजनों के दोरां धार्मिक प्रतिक्चे ने युक्त जंडिया, सारवजनिक संपत्ती जैसे की समुदाइक भवन, विश्राम ग्रह, सारवजनिक पार्क, चौराहे, तिराहे, बिजली टेलिफोन के खंबे, आदी अत सततसामाजिक सद्भाव प्रतिकूल रूप से बदेत होने की अशंका उत्पन्ह हो सकती है, अजमेर के जलादिकारी दीब्द अंश के नाम से जारी सर्कुलर में कहा गया है, कि इस प्रतिबंद में गरुवार मतलब कि 7 अपरेल 24 से अगले एक माह तक जारी रहेगा, इस द और महा अर्तिकायोजन होना था, इसके पहले सरकार ने धार 24 लगा दिया था, इसको लेकर बाग काफी जादा बवाल हुआ था, इस तरह प्रतिबंदों के कारण करॉली में हिंदू नवर्ष पर निकाली की जलू सियात्रे में मुस्लिमों की भीड़ने हिंदू पर हमला कर दिया था, इस हमले में तैतिस लोग और चार पुलिस करमी घाल हो गए थे, वही कई वहानों और दुकानों में आग लगा दी गई थी, अब गहलों सरकार से जब वो एक घटना नहीं समल सकी तो इन्होंने इस तरह से एक्शन उठाया है, इस तरह से इनको कर्प किया जाए कि यह समझने वाली बात है, क्योंकि अगर हिंदू अपने त्योहार अपने देश में ही नहीं मना पाएंगे तो कि बंगलदेश में जाके बनाएंगे, मेरे सुझी फिलाल अपना ही जाए हिंद, चैपाराओ